तो मैं रिकॉर्डिंग ले रहा हूँ येस आप लोग आपने वैसे माइक म्यूट कर दीजे वर्ट वीडियो ओन कर दीजे सो देट सामने दिखता है तो क्लियर रहता है ठीक है अब हम बात करने जा रहे है एक टॉपिक है यूज आफ या पहले ले लेते हैं ट्रांसफर ओफ मूवेबल एसेट सेलरी की बात हो रही है ट्रांसफर ओफ आप नोट्स बनाएंगे मेरे साथ साथ मूवेबल एसेट ट्रांसफर ओफ मूवेबल एसेट सी ट्रांसफर का मतलब है मैं आपको ओनर्शिप दे रहा हूँ मूवेबल एसेट से आप समझी कहें कि ये कम्प्यूटर हो सकता है लैप्टॉप हो सकता है मूबाइल हो सकता है टीवी फ्रेज एसे एनिफिंग जो भी मूवेबल है मैं आपको ट्रांसफर कर रहा हूं इसका मतलब मैं इसकी आपको ओनर्शिप दे रहा हूं आपको मुझे जरा एक बात बताना है मैंने एक कम्प्यूटर खरीदा था आज से तीन साल पहले पास साल पहले एक लाख रुपए का एपल का आप मेरे एंप्लॉई है मैं आपको आज वह लेप्टॉप दे रहा हूं एक लाख रुपए का लेप्टॉप खरीदा था मैंने पास साल पहले एंड वह आज मैं आपको दे रहा हूं ट्रांसफर कर दे रहा हूं मैं कहा रहा हूं यह आपका हो गया आप इससे मेरा वो एसेट आपको मिलेगा आपको बिलकुल फायदा है तनमे आगए है अभी अभी कंडिशन देखते हैं एक मन जरह पहले तनमे की कंडिशन देखें आगए तनमे अभी हमने टॉपिक स्टार्ट किया है अगशन देखते हैं अभी का सब्सक्राइव के अच्छान पर नहीं आपको आपको फाइदा नहीं है तो ओव्यस्लि आपको फायदा है बट क्या आपको एक लाख रुपे का फायदा है? मैंने पास साल पहले एक लाख रुपे का लेपटोप लिया था अप्पल का आज मैं आपको दे रहा हूं तो क्या आपको एक लाख का फायदा है या कुछ कम का फायदा है? तो आपको जो benefit होगा वो benefit कितना होगा यानि benefit equals to cost minus depreciation बहुस पर जो depreciation लगा है आज की value को ही तो benefit होगा आज की value किसी भी चीज़ की value कैसे निकाली जाती है उसमें से depreciation घटाने के बाद तो cost minus depreciation कर दीजे इतना आपको benefit हो जाएगा यह depreciation कितना लगेगा यह depend करता है income tax वालों ने अपना rate दिया हुआ इसके लिए इसके अलावा अगर मैं कुछ पैसे आपसे ले लेता हूँ तो वो भी less हो जाएगे minus amount received from employee if any यानि मैं आपसे simple सी बात कह रहा हूँ कि एक लाख रुपे का मेरा laptop minus depreciation पास साल का आज की value आजएगी से value 40,000 आती है और मैं आपसे 10,000 ले लेता हूँ तो आपको benefit के वल 30,000 का होगा अगर मैं कुछ लेता हूँ benefit को query उठती है sir, depreciation की rate क्या होगी तो depreciation की rate के लिए आप क्या करेंगे एक तरफ लिखेंगे asset और एक तरफ लिखेंगे debt rate asset में सबसे पहले लिखेंगे computer laptop laptop or any other computer related items any other computer related items इन पे debt का rate लगाएंगे 50% on WDV 50% on WDV second लिखेंगे motor car इस पर लगाएंगे 20% on WDV third लिखेंगे थर्ड लिकें नीचे एक नोट लिखे depreciation is charged for each completed year completed year के लिए चार्ज होगा not for part of the year part of the year के लिए चार्ज नहीं होगा completed year के लिए चार्ज होगा example के तौर पर जैसे मैं आप से बोलता हूँ कि employer ने मान लिजए एक purchase करी थी ये example भी लिख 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 पर्चेस करी थी उसने suppose एक AC पर्चेस करा था उसने on 1st August 2015 में पर्चेस कर था एक अगस्ट 2015 को एक लाख रुपए का और वो अपने employee को दे रहा है employee को इसे दे रहा है एक December 2019 को कितने रुपए में 20,000 रुपए में और given कर रहा है ट्रांसफर कर रहा है अब employee को निश्चेत तोर पर फाइदा तो हुआ है पर फाइदा कैसे निकालेंगे आप इस AC की आज की cost देखेंगे यानि एक अगस 2015 को इसकी value थी एक लाख इस पर डैप लगई है अब AC किस केटिगरी में आया laptop में, motor car में अधर्स में अधर्स में तो इस पर 10,000 रुपए का डैप लगेगा अब आप ऐसे गिन सकते हैं एक अगस्ट 15 से लेके एक अगस्ट 19 तक 16, 17, 18, 19, चार साल में 40,000 डैप लगेगा क्योंकि टैप 10% on, cost लगना है so आज की वेल्यू, एक अगस्ट 19 की वेल्यू इसकी ओने चीएं, साथ हजार, are you getting my point? 10% on, cost है तो cost की case पर एवरी टाइम दस हजार लगना है वह एक लाख ही cost है, एक लाख का दस परसेंट हर बार कितना लगना है 10,000, तो 15-16 हर completed year में, एक अगस 16 को 1 साल हो गया, एक अगस 17 को 2 साल, एक अगस 18 को 3 साल, एक अगस 19 को 4 साथ हजार हो गया आई बात समझ में, एक लाख रुपे का था, चार साल में, चाले साथ हजार रह गया, एक अगस 19 से एक दिसंबर 19 तक का वो नहीं लगेगा, डैप हमेशा completed year पर लगेगा, आप देखिए मैंने यहां कई नहीं लिखका 20% पर एनम, अगर कभी भी किसी रेट के आगे पर एन अगर इसी कोश्चन में, हम अगर क्या कर लेते हैं, एसी की जगा मोटर कार कर लेते हैं, सेम कोश्चन और मोटर कार कर लेते हैं, मोटर कार कर लेते हैं, मोटर कार की जगा कंप्यूटर कर लेते हैं, मोटर कार की जगा कंप्यूटर कर लेते हैं, मोटर कार की जगा क्या है मोटर कार में बाई को आएगा यह सिर्फ कार आईगी एक तुवीलर को कभी कार बोलते हैं है नहीं सर मिलेको लगा मोटर कार का मज़ा हैं नहीं कुछ लग नहीं सकता मोटर कार अगर मैं वहकल बोलता तो यह कोईरी आ सकती थी आपकी अब जड़ा देखिए इसमें कंप्यूटर वाले केस में देखिए क्या हो रहा है कंप्यूटर वाले केस में 1 अगस्ट 2015 में 15 था ना इस कॉस्चन में एक अगस्ट 2015 में सब्सक्राइब एक लाग क्या आप इसमें चार साल का लगा सकता हूं एक साथ नहीं लगा सकता क्योंकि 20 परसेंट वन डब्लू डीवी तो डैप लगाएंगे 20 परसेंट 20 थाउजंड असी आ गया ये आगई कीमत एक अगस्ट 2016 की फिर डैप लगाईए शुरा जाएंगे I am sorry, computer, very, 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 very sorry, very sorry, very sorry, 50,000 लगाई ये, this becomes 50, then 25 लगाई ये, that becomes 25, एक अगस 17 में, और फिर डेप लगाई ये, साडे बारा साडे बारा रह गया एक अगस अठारा में फिर डैप लगाई गये 6,250 6,250 गये एक अगस उननेस में बाकी का नहीं लगाईगा 6,250 की चीए 20,000 में employee ले रहा है तो there is no benefit कोई ऐसा employee मिल जा है 62,250 की चीए 20,000 में लेने को तयार है तो सर यहां कितना माइनस में तो कोई बेनिफिट लिखा नहीं जाता तो निल लिखतेंगे अगर आप एमप्लोई से कुछ चार्ज नहीं करते तो एमप्लोई को 625-0 का बेनिफिट हो जाते हैं कम्प्यूटर रिलेटेद आइटम को सर आप क्या बोलना चाहेंगे जैसे मैं बोलना चाहूंगा सके लिए scanner, printer. मोबाइल यहां नहीं आएगा माइडियर. मोबाइल इस नौट कम्प्यूटर रिलेटेटेद आइटम. camera यहां नहीं आएगा mobile camera कहा जाएंगे third point किसी की कोई query है तो मुझे से पूछ लीजे sir इसमें company के हिसाब से asset की value तो अलग आ रही होगी company के उससे अलग आ रही होगी देखिये जो भी income tax है जब मैं आपको PGVP पढ़ाऊंगा तो income tax accounting में नहीं घुसता company के साब से value अलग आ रही होगी वो तो आपको schedule के according जो company's act की death rate है वो लेके चलनी है सिर्फ जो benefit के लिए है वो ये माना जाएगा हमें इससे मतलब नहीं accounting में क्या आ रहा है और कोई query है sir hard disk भी computer related में डालेंगे है obvious obvious इसके बार नेक्स लिखिए use of movable asset अब अगला आ गया इस बार मैं आपको asset transfer नहीं कर रहा हूँ मैं आपसे बोल रहा हूँ कि बेटा आप जो है asset use कर लो मेरा laptop है आप use कर लो मेरी car है आप use कर लो और जिस दिन मैं आपको निकालूंगा उस दिन मैं इससे वापिस ले लोगा मतलब it is not for you मतलब you are not going to become the owner यह सिर्वा आप use कर सकते हो अब बताईया आपको कोई benefit हो रहा है या नहीं हो रहा है use कर लोगा किस चीज का benefit हो रहा है? depreciation का अगर आपकी अपनी asset होती तो जो गिसाई होती जो debt होता वो आपका नुकसान होता अगर इस बहुत है उसका बच रहा है उसके tire depreciation यह सब बच रहा है यहां इस case में हमारा benefit होगा depreciation benefit होगा depreciation सिर्फ depreciation अब एक तरफ लिखिए asset अगर इसमें से भी अगर आप minus में कुछ उससे charge कर लोगा तो वो less हो जाएगा asset एक तरफ लिखे debt यहां computer laptop and computer related item इसमें depreciation निल माना जाता है आज की date में usually companies usually employer employees को laptop अगरा use करने के लिए देते ही है yes और वो सब से फाइदा क्या होता है employer को फाइदा और होता employee को कुछ फाइदा नहीं होता रात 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 बर mail कराते रहते हैं काम कराते रहते हैं तो इसलिए इसको इसको कोई benefit नहीं मना जा अधर अधर एसेट लिख लेगे अधर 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 में सब आजेएंगी खुश होना है कि चलो और दुनिया को समझ में नहीं आएगा तो अगर यूज के लिए asset है तो 10% पर एनम लगेगा चाहे मोटर कार हो चाहे अधर assets हो और अगर ट्रांसफर हो रही है तो मोटर कार में WDV पर 20% और ये पर एनम लिखा है माईडियर इस बार ध्यान रखे यानी एक एक दिन का डैप काउंट होगा यहां completed year का कोई रोल नहीं है अब suppose इसका example लिखे जड़ा अभी बात समझ में आएगा exam में आता है कि company gifts video camera of rupees 1 lakh to the employee for use on 1st August 2019 1st August 2019 को use करने के लिए company देती है अब आप देखेंगे exam में कि यहां लिखा हुआ है use use करने के लिए और क्या देती है video camera तो आप क्या देखेंगे अगस से use करने के लिए देती है तो अगस सेतंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर जनवरी फरवरी मार्च आठ महीने का डैप निकाल दीजे एक लाग का दस परसेंट आठ महीने का ऐसा नहीं होगा आठ अगस को देंगे अगर देंगे तो दिन के साप से लिए अगस को देंगे तो दिन के साप से लिए निकलेगा जो भी वेल्यू आएगी देट देट वड़ भी पोस्टेट इन सेलरी शीट लगबग 6,670 अच्छा आप एक बात बताएगे यह मैं एक अगस्त 19 की जगा जला ध्यान से सुनियेगा मैं एक अगस्त 19 की जगा एक अगस्त 16 से आपको यह यूस के लिए देता आज तक आप एक अगस्त 16 से इसे यूस कर रहे है तिल डेट बताएगे डेट कितना चार्श करते आप तो यूस कर रहे है एक अगस्त 16 से लेके 31 मार्श 20 तक आपने यूस कर आपका में नोट किया है या उनिस फीज में जदा एक साल का ही तो डैप अज विए हुगा यह सिंद आप मेरी बास समझे ज्टूडेंट मैं नोट किया एक अगा शुला शुला से लेकर आज तक का डैप टैक्से बल कर देते हैं अरे अगस्ट 16 से लेके मार्श 17 तक का डैप तो 16-17 में हो गया होगा, फिर एक अपरेल 17 से एकत्रमाल 18 तक का 17-18 में हो गया होगा, एक अपरेल 18 से एकत्रमाल 19 से लेके 31 मार्श 20 आपके AY 21 में होगा, तो आप हमेशे ज्यादा ज्यादा एक साल का ही taxability create कर सकते, ठीक है, कि एक video camera है, ने video camera बहुत ले लिया हमने, हम क्या करते हैं, एक काम करते हैं, motor car करते हैं, motor car है, purchased करी थी, employer नहीं करी थी, on 1st August 2015, at rupees 10 lakh, given to employee, for use and transferred it on 1st December 2019, for rupees 1 lakh, 150, पतला मेरी पास समझे, employer ने कार खरीदी थी, एक अगस 2015 में, कितने रुपे की, 10 lakh की, जो उसने employee को use करने के लिए दे दी, employee मजे से एक अगस 15 से use कर रहा था, एक December को employer कहता है, अब तू ही रख ले इसे, मैं इसे transfer कर देता हूँ, और employee से 10 lakh होपे ले लेता है, अब हमें taxable value निकालनी है, for AY 2021, 2021 के लिए हमें value निकालनी है, अब इस condition में आप क्या करेंगे, पहले बताइए हैं, ट्रांसफर वाला benefit हो रहा है है, यूज वाला हो रहा है है, दोनों हो रहा है है, अब आपके CR के लिए काम कर रहे हैं, 19-20, 2019-20 में, 2019-20 में, यूज कहां तक किया आपने, 1 April 19 से लेके, यूज तो आप कफसे कर रहे हैं, एक अगस 15 से, पर 15, 16, 15, 16 में taxable हो गया हो, 16, 17, 17, 17, 17, 18, 18, 18, 18, 18, 19 में, और 1 April 19 से लेके, 1 April 19 से लेके, यूज वाला बेनेफिट है, यूज वाला बेनेफिट है, अब यूज वाले में जाओ, यूज वाले में वो कहते हैं, 10% on cost, मोटर कार की cost कितनी है, 10 लाक का 10% अप्रेल, माई, जून, जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर, आठ महीने का, 66,667, this is going to be taxable in salary sheet, इसके अलावा आपको ट्रांसफर और गर दिया, उसने, यहां तक तो आपने car use करी, यह आपको benefit हुआ, इसके बाद आपने employer से car ले ली, अब ट्रांसफर वाला पे जाईए, ट्रांसफर वाले के लिए आपको उसकी आज की value निकालने है, आज की value के लिए आप क्या करेंगे, डैप लगाएंगे, cost कितनी है उसकी, 10 लाक, किस डेट में थी, 1st August 2015, 1st August 2016 को 2 लाक का डैप कट चुका होगा, 20% लगाओगे न डैप, 1st August 2017 में 1.60 का डैप कट गया होगा, 1st August 2017 तक, value 46 रह गई होगी, 1st August 2018 तक, 1,28,000 डैप कट गया होगा, value रह गई होगी, 5,12,000, 1st August 2019 तक, 4 लाक, भाई, मोटर कार, मोटर कार है, ट्रांसफर में मोटर कार पे डैप रेट क्या है, 20% on WDV, 20% और यूज के टाइम में मोटर कार पे डैप क्या है, 10% on cost, यही तो मैं कहा रहा हूँ, it is a confusing question, कि बंदेग ने एक ही asset डिये, जो asset employee ने कुछ दिन use करिया, यूज करने के बाद उसने transfer ले दिया, उसका, तन में समझ पे आरीज बाद, आपने 1 अपरेल 19 से, 1 December 19 सकतो इसे use किया, इससे पहले जो use कर रहे तो पहले के सालों में taxable होगी होगा, यूज करते समय है, आपको 10% on cost के साब से taxability बनी, फिर आपको कारी मिल गई, जब कार मिल गई तो कार की value निकाली जाएगी, value निकालने के लिए, transfer के case में हमें 20% on WDV लगाना है, तो 10 लाग पे 2 लाग लगा, पहले साल फिर 8 लाग पे लगा, फिर 6 लाग पे 5 लाग पे 5 लाग लगा, चार लाग 9600 इसके एक अगस 19 में कीमत थी, 1 December 19 में मैं इसको transfer कर रहा हूँ, क्या और तीन महीने का DEP लगेगा? नहीं लगेगा DEP, तो 4 लाग 9600 की चीज मैं आपको कितने में transfer कर रहा हूँ, 1.5 लाग में, तो आपका benefit हो जाएगा, 2,59,600, तो इससे confusing question आप पूछ लीजे मुझसे इससे related जो point है आपका, मैं यह सोच रहा था कि 1.12.19 तक तो इसको यूज करने के लिए दिया गया है, exactly, 1.12.19 तक यूज करने के लिए है तो वो यूज करने वाला DEP हम नहीं लगा लिया, यूज करने वाला DEP लगा लिया, 10% per annum, 10% per annum, हाँ, आप 2015 से use कररहा है, तो 15-16 में जो use किया हो गगा उस साल देदिया होगा, तो 16-17 में taxable होगा होगा इस साल के जो आठी महीने का taxable होगा, यूज करने जो यूज करने वाली बात तो अग होगा, तो वेल्यू भी फिर उसी साब से निकालेंगे उसी साब से निकालेंगे उसी देट से जिस दिन खरीदिया तो फिर ठीके तो समझ गया अब ट्रांसफर वाले पर जाएंगे या वेल्यू इस वाले ट्वंटी परसेंट है चारलाग नौजाज़ शहसो की चीज में आपको देड़ लाग में दे रहा हूं दो लाग उनसट शहसो के बेनेफिट हो अगर ध्यान दे तो जब मैंने कार वाला पॉइंट पड़ाया तो कार में मैंने आपको बोला जब कार यूस करने के लिए जाती तो 10% टेक्सेवल होता है 10% पर एनम ध्यान है कार वाले रूल्स तो यहीं से तो आया 10% पर एनम ऐसे रेंट फ्री अकॉमडेशन में आपको दे रहे हैं तो फर्नेश अकॉमडेशन में हमने फर्नीचर का वैल्यू कितना जोड़ाया 10% पर एनम वो यूस वाले चार्ट से ही तो कोई भी एसेट अगर हम आपको यूस कर रहे हैं तो 10% पर एनम भी लगड़ाया आप जरा आजो प्रॉब्लम नंबर फोर पे ना के प्रॉब्लम इलस्टेशन 4.32 4.32 जरा यहां पर आईए जरा प्रॉब्लम इलस्टेशन 4.32 में आर इस एंप्लाइट विद एबी सी लिमिटेड और मंतली सलरी बच्चेज यह सब बख्वास में नी पढ़ रहा आ रहा है आप कर ली देगा हाउजिंग लोन यह समय भी लोन वाला पॉइंट आपको पड़ाऊंगा थर्ड पॉइंट ही इस अलाउट तो यूसर वीडियो गैमरा मिल गया पेज 106 ही आपके लिह दिकत हो सकती है तन में आपके लिए हो सकते मैं आपको वट्सैब करा था एक बाढ देखिये 106 पेज सार म cultivate doork get circled गया तक 2004 मिल गया तनमय जिए आपको ने की बुक से ही मैने तनमे को पेड जा है Actually, मुझे गलती से मुझे लॉकडाउन से पहले दे गए थे, मैंने इंसे मंगाई थी वुक और मैं वुक को इंड़ा जाए, इसलो कोई बात नहीं तो यहां पर ज़रा, इसमें देखे, He is allowed to use video camera belonging to company इसको use करने के लिए video camera दिया Company इसको एक मही 16 से purchase किया था और इसको एक अगास 19 को बेज दिया तो एक मही 16 से इसे use करने के लिए दिया मगर इसको benefit कहां से होगा एक April 19 से लेके एक आठ उननिस तक एक आठ उननिस तक इससे पहले जो use करने के benefit थे वो तो पहले के सालों में हो गए होगे अब वीडियो कैमरा यूज वाले में जाओ यूज वाले में लैप टॉप के अलावा बागी सब चीजों पे 10% पर एनम लग रहा है वीडियो कैमरा साथ हिजार का जाओ 10% से अप्रेल मतलब ये कितना होगा अप्रेल मई जून जुलाई चार मईने कितना बना 2000 रुपय ये तो ये हो गया इसके अलावा वो कह रहा है साम मैंने ट्रांसफर भी कर दिया वो वीडियो कैमरा को एक अगा सुनिस को 30,000 रुपय में बेज दे रहे है अब वीडियो कैमरा की वैल्यू निकाली जाएगी वीडियो कैमरा कब खरीदा गया था 1st May 16 में कितने का खरीदा गया था 60,000 का ट्रांसफर के केस में यहां 10% of cost लगेगा तो cost लगेगा तो हर साल 6,000 लगना है 12 से 17, 17 से 18, 18 से 19 यानि 1 माई 19 तक समझ रहे 18,000 का डेप लग जाएगा 10% पर एनम से 6,000 तीन साल का इसकी value रहे जाएगी 42,000 माई से अगस तक का कोई डेप नी लगेगा 42,000 की चीज़ employer आपको कितने में दे रहा है 30,000 में 12,000 आपका एक benefit होगा आपके दो benefit होगे 12,000 रुपे का और 12,000 रुपे का और 12,000 रुपे का तीनो साल का मैंने एक साथ लगा दिया 18,000 रुपे का एक माई उननेस को 42,000 जून जुलाई अगस पार्टली यर का कोई डेप नी लगता ट्रांसफर के केस में और फिर यह ऐसे हो जाएगा तो यह जुझा के भी चाँचिंगा प्रश्वी का जलो मीटिंगा ओन करके दोवारा आ रहा हो जरा चार्जर दूलो अभी आ रहा हो बापस तब भी शतम होगे